Hello friends, कैसे हो आप सब? I hope कि आप सब ठीक होंगे। तो दोस्तों, आज का जो हमारा टॉपिक होने वाला है वो होने वाला है screenshot के ऊपर। जी हाँ दोस्तों, आप अपने laptop या फिर PC में 4 टाइप से screenshot कर सकते हो। जी हाँ दोस्तों, मैंने आपको बताया कि आप अपने laptop या फिर PC में 4 तरीकों से screenshot ले सकते हो और वो भी बहुत आसानी से। तो दोस्तों बने रहिए मेरे साथ Is video में और वीडियो को लास्ट तक देखिएगा, तभी आप समझ पाओगे कि आप 4 तरीकों से कैसे screenshot कर सकते हो। ठीक है, हेलो दोस्तों, मेरा नाम है विशाल और आप देख रहे हो Technical marg. तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। तो दोस्तों हम आ गए अपने Desktop स्क्रीन पे। अब मैं आपको बताने वाला हूँ कि आप अपने laptop या Computer पे डिफरेंट टाइप से screenshot कैसे ले सकते हो। ठीक है, तो सबसे पहले जो हमारा शॉर्टकट आता है वो होता है हमारा विंडो प्रिंट स्क्रीन। जब हम विंडो प्रिंट स्क्रीन करते हैं तो ये जो हमारा स्नैपशॉट हुआ है ये हमें Computer में जाके और पिक्चर में शो होगा। यहाँ पे पिक्चर्स यहाँ पे जैसे कि देख रहे हो आप, यहाँ पे शो हो जाएगा screenshot के नाम से। ठीक है, तो फर्स्ट ट्रिक तो ये थी। और सेकंड ट्रिक है हमारी कि अगर आपको पर्टिकुलर किसी भी इमेज की screenshot लेना है तो आपको सिंपली screenshot करना है। अगर आप laptop यूज़ कर रहे हो तो फंक्शन के साथ स्नैपशॉट करेंगे, आपके कीबोर्ड में होगा प्रिंट स्क्रीन। उसके बाद आप एम एस पेंट ओपन करेंगे, उसमें डायरेक्ट आपको कंट्रोल we करना है। ठीक है, तो वहाँ पे कंट्रोल we करने के बाद आपको सेव करना होगा। फाइल पे जाएंगे, फिर उसके बाद सेव एज, सेव पे जाएंगे, फिर यहाँ पे टाइटल देंगे, उसके बाद लोकेशन देंगे इसको और फिर हम सेव कर देंगे। ठीक है, तो ये इस तरह से भी आप स्नैपशॉट ले सकते हो, इसका screenshot ले सकते हो। तीसरी ट्रिक आती है हमारी स्नाइपिंग टूल। सबसे पहले आपको विंडो आर करना होगा उसके लिए, या फिर अपने सर्च बार में आप सर्च कर सकते हो स्नाइपिंग टूल। तो इस पर क्लिक करके ये टूल बार ओपन हो चुका है। तो इसमें आपको डिफरेंट टाइप के screenshot लेने के ऑप्शंस आएंगे, 4 टाइप्स के, जैसे कि आप देख पा रहे हो। इसमें मैं आपको वन बाई वन बताऊंगा। सबसे पहले हम चलते हैं फ्री फ्रॉम स्नाइप पे, इस पर क्लिक करते हैं हम। तो इसमें क्या होता है कि आप किसी भी एंगल में सिलेक्ट करके पर्टिकुलर इमेज को सेव कर सकते हो यहाँ पे, जैसे कि देख रहे हो आप। ठीक है, तो इसे सेव कर सकते हो आप कहीं पे भी, इसकी लोकेशन दे देना, उसके बाद सेव कर देना। सेकंड टाइप्स आता है इसका रेक्टेंगुलर स्नैप। तो इस पर भी आप रेक्टेंगुलर कर सकते हो, जैसे कि आप किसी भी शेप में इसको ले सकते हो, इसका screenshot. ठीक है, और इसे भी सेव कर सकते हो आप जहाँ पे चाहो, लोकेशन दे दो इसको और सेव कर सकते हो। ठीक है, और तीसरा फंक्शन आता है हमारा यहाँ पे। तीसरा में क्या होता है कि आप सिर्फ विंडो स्नाइप कर सकते हो, जो आपका Desktop स्क्रीन दिख रही है, आप कहीं पे भी क्लिक कर दो, ये इसका screenshot ले लेगा। ठीक है, तो ये भी काफ़ी अच्छी बात है, आप इसे भी सेव कर लेना। सेम प्रोसेस से सेव करने का, फाइल पे जाके सेव एज कर दीजिए।
और कहीं भी सेव कर सकते हैं। लास्ट ऑप्शन जो है हमारा इसमें फोर्थ ऑप्शन, वो काफ़ी यूज़फुल है। वो आप कहीं पे भी आप वर्क कर रहे हो और किसी पर्टिकुलर, जैसे कि मान लो इस क्रोम का हमें क्रोम का screenshot लेना है, फिर हम अपने टूल बार को क्लिक करेंगे और इस पे जाएंगे फोर्थ ऑप्शन पे फुल स्क्रीन स्नैप, तो ये अपने क्रोम बार का screenshot ले लेगा, ठीक है, जैसे कि आप देख पा रहे हो। तो इसे भी आप सेव कर सकते हो, सेम प्रोसेस है इसका भी सेव करने का, ठीक है। फाइल पे जाएंगे, सेव एज करेंगे और नाम वाम चेंज करना है कर सकते हो, लोकेशन दे दो, उसके बाद सेव कर दो, ठीक है। तो ये हमारे तीन ट्रिक्स थे जो कि screenshot लेने में काफ़ी हेल्प करते हैं हमारी। और जो हमारा लास्ट में आता है वो होता है हमारा पी एस आर, मतलब कि प्रिंट स्टेप रिकॉर्ड, ठीक है। विंडो आर करेंगे, इसमें पी एस आर टाइप करेंगे और एंटर कर देंगे। तो दोस्तों इस तरह का टूल बार हमें ओपन हो जाएगा। फिर हमें स्टार्ट रिकॉर्ड पे क्लिक करना है, फिर उसके बाद हम इसे मिनिमाइज़ कर देंगे, ठीक है। फिर आप इस पर जो भी एक्टिविटीज़ करोगे ये स्टेप बाय स्टेप उसकी screenshot लेता रहेगा। जैसे कि मैं दिखाता हूँ आपको, मैंने क्रोम ओपन कर दिया, अब मैं इस पर जो भी एक्टिविटीज़ करूँगा ये उसके स्टेप बाय स्टेप screenshot लेता रहेगा। कुछ एक्टिविटीज़ कर लेते हैं, फिर मैं आपको स्टेप बाय स्टेप इसका screenshot दिखाऊंगा। तो दोस्तों अब हम इसको करते हैं स्टॉप रिकॉर्ड। तो अब जैसे कि अभी यहाँ पे शो हो जाएगा, देखिए जैसे कि ये शो हो रहा है यहाँ पे, ये स्टेप बाय स्टेप इसने हमारी रिकॉर्डिंग की है screenshot की। अभी स्क्रॉल डाउन करता हूँ मैं, जैसे कि देख रहे हो फर्स्ट में हमारा विंडो की स्क्रीन थी, सेकंड में हमने गूगल ओपन किया, फिर थर्ड में जीमेल ओपन किया। तो इसने स्टेप बाय स्टेप सारे screenshot कैप्चर किए हुए हैं, जैसा कि आप देख पा रहे हो इसमें। तो ये स्टेप रिकॉर्डिंग यही प्रोसेस करता है कि आप जो भी वर्क करते हो उसे स्टेप बाय स्टेप ये रिकॉर्ड करता रहता है। फिर आप इसे सेव कर सकते हो, इसका भी प्रोसेस सेम है। सेव पे क्लिक किया, फिर उसके बाद फाइल नाम दे दो, उसके बाद लोकेशन दे दो, उसके बाद सेव कर दो, ठीक है। तो ये कुछ ट्रिक्स थे हमारे दोस्तों screenshot लेने के अपने कंप्यूटर या laptop में, जो कि काफ़ी यूज़फुल होते हैं। हम कहीं हम काम कर रहे होते हैं तो हमें कभी-कभी कुछ ऐसी इंपॉर्टेंट चीज़ मिल जाती है जिसको हम चाहते हैं कि इसका हम screenshot ले लें, तो उसके लिए उस टाइम पे ये हमें काफ़ी काम आता है।
तो दोस्तों अब आपको समझ में आ गया होगा कि आप अपने laptop या फिर PC में फोर टाइप से screenshot कैसे ले सकते हो, कितनी आसानी से screenshot कर सकते हो अपने laptop या फिर PC में। आई होप कि वीडियो आपको पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। कमेंट बॉक्स में कुछ पूछना हो तो पूछ सकते हो आप। अगर चैनल पे आप नए हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और बेल आइकन प्रेस कर दीजिएगा। तो मिलते हैं ऐसे ही इंटरेस्टिंग टॉपिक के साथ नेक्स्ट वीडियो में। तब तक ख्याल रखिए अपना और अपनी फैमिली का। Thank you.